हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि DHA exam के full process में total कितना खर्च आ जाता है। तो वीडियो को दोस्तों पूरा एंड तक देखिएगा, बीच में स्किप नहीं करिएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप लोग DHA का full process करते हैं तो उसमें तीन स्टेप होते हैं। सबसे पहले आप लोगों को DHA का एग्जाम देना होता है दोस्तों, उसके बाद आप लोगों को Dataflow करना होता है, उसके बाद आप लोगों को DHA के लिए एलिजिबिलिटी लेटर उसको अप्लाई करना होता है। तो ये तीन स्टेप होते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले जो है आप लोगों को एग्ज़ाम देना है। देखिए इसमें दोनों तरीके हैं, चाहे तो आप लोग पहले एग्ज़ाम दे लीजिए या पहले अपना Dataflow करा लीजिए, लेकिन मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले जो है आप लोग एग्ज़ाम क्लियर करिए। अगर आप लोग एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं तो आप लोगों का Dataflow तो हो ही जाएगा, है ना। और अगर आप पहले Dataflow कराते हैं तो Dataflow की फ़ीस वगैरह सब चली जाएगी दोस्तों, और बाद में आप एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर पा रहे हैं तो आप लोगों का पैसे वेस्ट हो जाते हैं। इसलिए आप लोग सबसे पहले जो है एग्ज़ाम क्लियर करिए, उसके बाद आप लोग जो है Dataflow कराइए, फिर आप लोग एलिजिबिलिटी के लिए अप्लाई करिए, ठीक है। तो आ, सबसे पहले मैं बताता हूँ दोस्तों कि DHA exam का फ़ीस कितना होता है। देखिए DHA exam का फ़ीस दोस्तों, उसका एक्चुअल फ़ीस होता है वो टू फोर्टी डॉलर में होता है दोस्तों, जबकि आप उसको इंडियन करेंसी में चेंज करेंगे तो आप लोगों का लगभग लगभग दोस्तों ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास चला जाता है। करेंसी का रेट कम ज़्यादा होता रहता है, इसलिए ये अमाउंट ज़्यादा या कम हो सकता है। अप्रॉक्स मैं बता रहा हूँ ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास में आप लोगों का लग जाएगा। इसके बाद दोस्तों जैसे ही आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं, इसके बाद फिर आप लोग अपना Dataflow कराते हैं। Dataflow में मैक्सिमम आप लोगों के फोर से फाइव डॉक्यूमेंट लगते हैं दोस्तों, जो कि आप लोगों की Dataflow की जो फीस होती है लगभग दोस्तों आप लोगों का उसमें पच्चीस से तीस हज़ार के बीच में उसका खर्च आता है। क्योंकि अभी क्या है दोस्तों, हर फार्मेसी काउंसिल वाले अलग से भी चार्ज ले रहे हैं, Dataflow तो अपना चार्ज लेती ही है, इसके साथ ही साथ जो है फार्मेसी काउंसिल हर स्टेट की कुछ अलग अलग चार्जेस लेती हैं दोस्तों, ठीक है। तो हर स्टेट का अपना अलग अलग चार्ज है, इसलिए उसको मैं नहीं बता सकता हूँ कि कितना फिक्स अमाउंट है, लेकिन आप ये समझ लीजिए पच्चीस से तीस हज़ार के बीच में आप लोगों का ये अमाउंट हो जाता है Dataflow का भी। इसके बाद दोस्तों आप लोगों का एलिजिबिलिटी लेटर के लिए आप अप्लाई करते हैं तो उसमें भी आप लोगों का लगभग फाइव थाउजेंड हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये total आप लोगों का fifty six, fifty seven thousand या मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ दोस्तों सिक्सटी थाउजेंड के आगे आप लोगों का अमाउंट नहीं आएगा। इंडियन करेंसी में मैं बता रहा हूँ कि मैक्सिमम से मैक्सिमम आप लोगों का साठ हज़ार में आप लोगों का पूरा प्रोसेस हो जाता है। और ये अमाउंट दोस्तों आप लोग सेल्फ अपना प्रोसेस करते हैं तब की मैं बात बता रहा हूँ। अगर आप किसी भी जो है एकेडमी से कांटेक्ट करते हैं, किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से कांटेक्ट करते हैं, तो ये अमाउंट आप लोगों का एक लाख से लेकर के डेढ़ लाख, दो लाख कुछ भी हो सकता है। हर कोचिंग का अपना अलग अलग चार्जेस है दोस्तों, तो वो उनके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन जो एक्चुअल फीस जाती है दोस्तों वो इतना मैंने जो अमाउंट बताया इतने ही जाएगी, ठीक। ये जो फीस होती है दोस्तों क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना होता है सारा, ठीक है, और इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन उसमें एक्टिव होना चाहिए क्रेडिट कार्ड में, तभी ये आप पेमेंट कर सकेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये था दोस्तों पूरा आप लोगों का एक अमाउंट की कितना चार्जेस लग जाता है, ठीक है। और आप लोग जैसे आप लोगों के पास सारा लाइसेंस वगैरह सब कुछ हो जाता है, तो आप लोग जब दुबई आते हैं तो उसका भी दोस्तों आप लोगों को विजिट लेना पड़ता है। इसके अलावा आप लोगों का जो है एयर टिकट होता है, ये तो आप लोगों का अपना खुद का रहेगा। और साथ में जब आप आएंगे तो यहाँ पे लगभग लगभग आप लोगों के पास टिकट और विजिट वीजा निकाल दिया जाए, उसके बाद फिर आप लोगों के पास सिक्सटी थाउजेंड मिनिमम होना चाहिए दोस्तों पैसे आप लोगों के पास यहाँ पर दो महीना सर्वाइव करने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो ये था ओवरऑल पूरा एक्सपेंस की आप लोग मतलब DHA का प्रोसेस कराते हैं और यहाँ आने तक में total कितना खर्चा आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद भी दोस्तों आ, कुछ चार्जेस लगते हैं, जैसे कि आप गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो उसका लगभग सिक्स थाउजेंड के आसपास चार्ज आता है। बाद में आप लोगों को अपना डिग्री भी अटेस्टेशन कराना होता है तो उसका भी चार्ज आ जाता है सात से आठ हज़ार, नौ हज़ार, कुछ भी दस हज़ार के बीच में ही रहेगा, आ, उतना चार्जेस आ जाता है दोस्तों, तो ये अलग से है। तो ओवरऑल पूरा इतना खर्चा आ जाएगा दोस्तों आप लोगों का, ठीक है। सिक्सटी थाउजेंड मान लीजिए आपका लाइसेंस में हो गया और वन लाख जो है आप लोगों का दुबई आने में खर्च हो जाएगा, एक लाख साठ हजार हो गया। बाकी अदर खर्चे अगर छोटे मोटे देख लिए जाए तो बीस तीस हजार और रख लीजिए आप, एक लाख अस्सी हजार या मैक्सिमम दो लाख में आपका पूरा प्रोसेस हो जाता है, विथ यहाँ पर रहना खाना सब कुछ हो जाएगा आप लोगों का दो महीने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो ये थी ओवरऑल पूरी जानकारी। अगर आप लोगों को और भी कोई भी जानकारी चाहिए तो आप लोग मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, थैंक यू।